लेटेस्ट न्यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले पॉलीथीन बंद हुई तो लोगों ने खाने की चीज़ें रिउज पेपर में लपेट कर देना शुरू कर दिया वो भी बिना ये जाने की अख़बार में ये यूँ खाने की चीज़ें लपेट कर देना कितना खतरनाक है अगर आप भी अख़बार में रखी चीज़ें खाते हैं तो संभल जाएए अब से दुकांदार आपको पोहा जलेवी या समोसा, कचोरी अख़बार में रख कर दे तो बिलकुल मत लेना इसके अलावा आप खुद भी खाने की चीज़े किसी को अख़बार में रकर नगने दरसल अख़बार में प्रिंटिक के लिए जिस स्याही का इस्तिमाल किया जाता है वे हैं कई तरह के घातक केमिकल्स से तयार की जाती है जैसे डाई आईसो ब्यूटाइल फटालेट, डाई एन आईसो ब्यूटाइलेट आदी स्याही के अलावा इसके रंगों में भी कई केमिकल्स मिलाए जाते हैं जिसमें घातक रसायन मिले होते हैं ये हमारे शरी में कैंसर जैसा घातक रोग पैदा करती है अकबार की स्याही में मिले केमिकल्स बच्चों के बौधिक विकास में भी बाधक है गर्मा गर्म पकवान को अगर अकबार में लपेट कर दिया जाता है तो इस पर लगे रसायन के बायो एक्टिव सक्रियें हो जाते हैं ये शरीर को काफी नुकसान पहुचाते हैं अकबार में खाना रप्त करने की परमपरा सिर्फ अब दुकानों तक सीमित नहीं है बलकि लोग घरों में भी ये गलती करते हैं जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए इसके लिए कुछ साबधानिया हैं जिसे बरतना चाहिए एन उजपेपर के स्थान पर साफ सफेद कागज एलिमिनियम फाइल का इस्तिमाल करना ज्यादा बेहतर होता है एन उजपेपर पर कभी भी गर्म आहार नहीं खाना चाहिए साधारन तापमान वाले फूट जो ड्राई हों उनके लिए अखबार का इस्तिमाल किया जा सकता है तेल लुक चीजों का सेवन उजपेपर पर रख कर कभी नहीं खाना चाहिए